हेलो प्यारे बच्चियों सारे अनुशा सिकाल जुमाद दूसरी दे स्मूव द्यारतियां दा बहुत स्वागत है तो अपने चैनल आई थिंगते प्यारे बच्चियों आस करता है तुसी बिल्कुल सेत मन्द होगे बिल्कुल तंद्रस्त होगे स्कूल ना विच आ रहे हूँ काम कर रहे हूँ बहुत वदिया लग रहा है तो अन्नों में खुशी हो रहे हैं होएगी कि तुसी स्कूल ना दिविच पहुचके अपने प्यारे बच्चियों आज गल करांगे असी उस विशे दी जिटा बड़ा ही हलका फूलका विशा है हलका फूलका की इन्द है जिटा सनु बोज नदवे सड़े मानते उस्ती कोई ज्यादा सनु दबान नदवे के करना ही करना है पर एता करना ही करना है पर किस तरीके ना कर आपने दन साफ करदेनी वाल साफ करदेनी नौ काटदेनी कपड़े आपने आपनों में साफ रख्या है रोज सैनिटाइजर आपनों में साफ रख्या है आपने आपनों में साफ रख्या है रोज सैनिटाइज आपने आपनों कर देया हत्थानों कर देया ताकि सानू कि टानू वक्त असी हो सके सुवाओ आज इस पार्ट नमर एक तो शुरू कर देयां सेत अति सफाई जेडी के साड़े स्रीर लेए बड़ी ही जरूरी है साड़ी सेत भी जरूरी है सुफाई भी जरूरी है ठीक है? सारे तो पहला आज असी शुरू करांगे के स्रीर ते हत्थान दी सफाई जड़ी है क्यों जरूरी है आओ इस बारे एक शोटी जी कविता तो असी आज अगास करांगे शुरूराद करांगे आओ उस कविता नो पढ़ देयां सारे इंकोल स्वागे जिंदगी दियां पुस सक्किये से तते सफाई दुन्नों साड़ी वासते क्यों जरूरी ने आओ इसका अवत्ता नो पढ़ देयां अकड बकड बंबेबू आपने गंदे हाथ तो किकली कलीर दी सुफाई रखो स्रीर दी पंडा पंडारिया किन्ना कुपार आला द्वाला अपना स्वार ओटना गलूटना कारला सफाई सोचना फिर पढ़ देयां कवता नो बढ़ी सोनी कवता है पहला आसी पढ़ दे हुन देसी ने अकड़ बकड़ बंबे बो असी नब्बे पूरा सो पर आपा इसनो याद रखन वास्ते कि सुफाई रखिये असी गा के ही सिख सक देयां कि गा के कवता गा के असी इसनो याद रख सक देयां कि सुफाई के में रखनी हैं आओ इसनो दुबारा पढ़ देयां अक्कड बक्कड बंबेबू अपने गंदे हाथ तो किकली कली एरदी स्फाई रको स्रीरदी पंडा पंडारिया किन्ना कुपार आला द्वाला यपना स्वार ओटना गलूटना करला स्वाई सोचना मजा आया वेरी गुड़ बस एसी तरह इंतु सीसनु जड़े चार कवता दी लाइना नी इनन चार लाइना नू चार स्टेंजियानू चंगी तरह न तोसी याद कर लना तो सारी स्वाई सानू याद रहेगी क्यसी किस्त्रा स्वाई रखनी है आथा अनू तो उन सीर्दी स्वाई रखनी है नहाँ न अलाद वळ साफ रखन ठीक ते स्वाई रखन लग्यान सूटना नी क्यसी रख्येगे ना रख्ये स्वाई रखनी ही रखनी है चलो अग्गी दीखतीयां पांच बच्चे ने तस्वीर विष्था नुम नजर आरे बिटा पांच बच्चे नजर आरे ने टला बच्चा कह रहे है ये बच्चा कह रहे है मज़ा आ गया ये सारे बच्चे कह रहे हैं मजा आ गया पर दूसरा बच्चा कह रहे है पर गर्मी पसीना तीसरा बच्चा कहा रहे है तूड चुथा बच्चा कहा रहे है खुजली हो रही है खुजली हो रही और पज्वा बच्चा स्यान है सारे ने कलना सुनके कहा रहे है होनता नहोना पवेगा पसीने नाल मुड़के नाल पर जन्यां ता उसे वक्त नहीं नावना चाहिएदा कट्टो काट पांच साथ दास मिट बैठके अपने श्रीर नू नू नॉर्मल टेंपरेचर ते ले आके मतलब के सीन थोड़ा जा ठंडा करके क्योंकि जोसी केड़ देयां मुड़का पसीना पसीने कारण बहुत खुजली हो रही है ता उनू की लगदा है किरन नू की करना चाहिदा है दस्सों खांपला उनू किरन नू की करना चाहिदा है जे अगर इसनू खुजली हो रही है ता वेरी गोड़ सोचो हाँ किरन नू मी नहोना चाहिदा है गोड़ येसे तरहें बच्चे जदो मी सड़ श्रीर नू खुजली होवे सानू जरूर नहोना चाहिदा है पर नहोन भीवल फोल्ट चितरा ढूल को हुना लूपद लीकोड रखना है क शरीर को नूर्मल अनुकूल वाता हो उच्छी अना जुरूरी में टैंपराचि स्री करें निद नइ शरीर आधी स्क्राइभ सब्सक्राइब क्षीर कें ज पनांकि घंडा हो गया है चंडी उन्ना श्रीर न की उन्द है ठंडा ते तत्ता जोसी नहा लेने या ता जो काम लग सकता है गोल्ड हो सकता है बुखार हो सकता है ठीक है ना सड़े मसल जड़े ने आकड सकते नहीं तो इस गल्दा ख्या रखने है कि नहाउना जदो है श्रीर नू नू नॉर्मल टेंपरेचर ते ठंडा करके दासमट बैठके फिर नहाउना है खेड़ देखेड़ दो उससे वक्त नहीं नहाउना नहाउना जरूरी है जिस करके कवता सी पड़ी है उदो जिस सुफाई रखन नहाउना पएगा सो जदो भी पसीना आवे यदा मतलब है नहीं कि जदो पसीना आगया नहालो हाँ जदो खेड़ देवो उदो कट्टा भी नाल चमबडदा है तूड़कान लगदे है पसीना आयन दा नाल चेपके जन्दे है अब था पैरानों चेरेनों श्रीर नों आजे बस तुसीन याद रखनी है कवता तेन चार वरी बोलनी है बोलन तो बाद तुसीन श्रीर दी श्वाई रखन लेए यनू याद रखन है और किरन जेस्तरां पसीन ने तो बाद जड़ा है सुन नहाउना पया तुसीन दस्से आया एसे तना ही जदो में खेल देवो प अगली वीडिदे विच्छापमा फिर गल करांगी स्वाईस बंदी अपनात्या रख्यों कवतानु जुरूर गायन करियो याद रख्यों सारेंद बहु बोलत तान वाद सारेंनू ससीकाल